हाय गाइस, तो आज देखते हैं hawkins Contura pressure cooker का रिव्यू। तीन लीटर का कुकर है, M R P three one five zero, मुझे मिला ट्वेंटी सेवन हंड्रेड में। चार डिफरेंट साइज में मिलेगा आपको। स्टेनलेस स्टील का कुकर है, इंडक्शन पे भी चलेगा। बॉक्स के अंदर निकलेगा cooker lid, rubber gasket, vents यानी कि सीटी, पाँच साल का warranty card, cook book, service directory, cooker of course. अच्छा, कुकर का वेट है 4.5 pound which is equal to 2.04 KG और डायमेंशंस ये रही आपकी स्क्रीन पे। पाँच साल की वारंटी के साथ आता है, इंडक्शन पे भी चलेगा और गैस पे भी चलेगा। बॉडी एंड लिड जो है वो स्टील की है, स्टेनलेस स्टील की क्वालिटी रिच लग रही है। हैंडल अच्छा है, हैंडल की ग्रिप भी काफी अच्छी है और बॉटम में दी गई है सिक्स पॉइंट सिक्स एम एम की थिकनेस। इवनली हीट करेगा, कर्व शेप क्यूट सी बॉडी है इसकी। प्रेशर कुकर की लिड तब तक नहीं खुलेगी जब तक इसके अंदर प्रेशर है, तो आप इसको आराम से टाइम दो, प्रेशर निकलने दो। तीन लीटर का कुकर है पर देखने में काफ़ी कॉम्पैक्ट है, छोटा सा लग रहा है। दो लोगों की फैमिली यानी छोटी फैमिली के लिए तो ठीक है। वैसे भी कुकर को हम कभी फुल कैपेसिटी तक नहीं भरते, 75% तक ही भरते हैं। और देखो इसका बेस जो है वो फ्लैट है, इवन हीट मिलेगी चारों तरफ। और कुकर का ढक्कन आपको इस तरीके से घुमा के खोलना है और इसी तरीके से बंद करना है। प्राइसिंग पे मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, हायर साइड पे लगा मुझे। स्टेनलेस स्टील का कुकर है, शायद इसीलिए थोड़ा प्राइस ज़्यादा है। एल्युमिनियम के hawkins brand के ही कुकर इसके हाफ प्राइस में मिल जाते हैं, लेकिन क्वालिटी इतनी अच्छी है, हैंडल, मटेरियल और जो पेच वगैरह लगे होते हैं वो इतने अच्छे से फिक्स हैं कि लग रहा है सालों साल चलेगा ये कुकर। काफ़ी हैवी है, hawkins की क्वालिटी कोई कंप्लेंट नहीं है, no doubt go for it. So that was it. Hope you find the video useful. Like, share, subscribe. Bye bye.